नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। और ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन है ये केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान जो कि बेंगलोर में स्थित है, CPRI Central Power Research Institute के द्वारा ये वैकेंसीज का नया नोटिफिकेशन आप अपनी वीडियो स्क्रीन पर देख रहे हैं। और इस भर्ती का जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है CPRI by eleven by two thousand twenty two, ये इस भर्ती का एडवर्टाइजमेंट नंबर है। और इस भर्ती के तहत जितने भी पदों के लिए एप्लीकेशंस इनवाइट की गई हैं सभी के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फार्म ही भरने पड़ेंगे। सीपीआई जो सीपीआरआई है यानी कि Central Power Research Institute, इसका मुख्यालय जो है वो बेंगलोर में है। और इसकी कुछ एक यूनिट्स हैं जो कि अलग-अलग स्टेशन पर हैं, जैसे भोपाल, हैदराबाद, नागपुर, नोएडा, कोलकाता, गुवाहाटी और नासिक। ये अलग-अलग यूनिट्स भी हैं जो हेडक्वार्टर के अलावा भी हैं। यानी कि आपको जो इस भर्ती में यदि आपका सिलेक्शन हो जाता है तो बेंगलोर के अलावा आपको भोपाल, हैदराबाद, नागपुर, नोएडा, कलकत्ता, गुवाहाटी और नासिक के जो यूनिट्स हैं इनमें भी आपको पोस्टिंग दी जा सकती है। और इसमें जो वैकेंसीज़ का ये नोटिफिकेशन है, केवल और केवल आप ऑनलाइन एप्लीकेशन ही इनवाइट की गई हैं, केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आप फाइल कर सकते हैं। और एलिजिबल टी के लिए आप इस सीपीआरआई का जो ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है इसको आप एक बार पढ़ सकते हैं। और इस डिटेल्ड नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप या तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर पाएंगे या ऑफिशियल Website CPRI की। और तीसरा माध्यम आपके पास है इस चैनल का एक Telegram Channel है जिससे में जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो और वहां आपको इस प्रकार के एडवर्टाइजमेंट सभी आपको डाउनलोड करने को मिल जाएंगे। अब देखते हैं कौन-कौन से पदों का विवरण है। कुल वैकेंसी जो है इसमें इंजीनियरिंग ऑफिसर की 20 वैकेंसी है, जिसमें से 8 जनरल के लिए है, एससी के लिए 3, एसटी के लिए 1, ओबीसी के लिए 6, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 वैकेंसी है। साइंटिफिक इंजीनियरिंग असिस्टेंट में 7 वैकेंसी है, टेक्नीशियन ग्रेड 2 में 15 वैकेंसी है, असिस्टेंट ग्रेड 2 की 16 वैकेंसी हैं और एमटीएस ग्रेड 1 में वॉचमैन की जो कि रिजर्व रखी गई हैं एक्स सर्विसमैन में, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट ही एमटीएस के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आगे देखते हैं इस नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के लिए क्वालिफिकेशन किस प्रकार से रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड 1 में बीटेक या बीई इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आपका कोई डिप्लोमा और गेट का आपका स्कोर जो है 21 और 22 का ऑनलाइन एप्लीकेशन आप इनवाइट करते हुए आप मेंशन करेंगे। कौन कौन सी ब्रांच के जो इंजीनियरिंग में अप्लाई कर सकते हैं, electrical engineering, electronic and communication engineering के 2 हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के 5 और सिविल इंजीनियरिंग में 1 वैकेंसी है। कुल मिलाकर ये जो इंजीनियरिंग की जो वैकेंसी है वो 20 हैं।
और साइंटिफिक असिस्टेंट की बात करें तो इसकी जो ज़रूरी योग्यता है फर्स्ट क्लास आप बीएससी केमिस्ट्री में यदि आपने पास कर रखी है तो साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। केमिस्ट्री में तीन वैकेंसी हैं और आयु सीमा की बात करें 18 से 35 वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इसी प्रकार आगे बात करते हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट की, जिसमें टेंटेटिव जो वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल में दो, सिविल में एक और मैकेनिकल में एक वैकेंसी है। Class first class three year diploma in electrical engineering और सिविल इंजीनियरिंग इसकी ज़रूरी योग्यता रहेगी। इसी प्रकार आगे बात करते हैं जो अगर नेक्स्ट क्वालिफिकेशन है टेक्नीशियन ग्रेड वन की, जिसके लिए आपको आईटीआई ट्रेड का इलेक्ट्रिकल में यदि आपके पास कोई ट्रेड है, आईटीआई का डिप्लोमा आपने कर रखा है तो अप्लाई कर पाएंगे और 18 से 28 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। असिस्टेंट ग्रेड टू की वैकेंसी के लिए बीए, बीएससी, बीकॉम या बीबीए, बीबीएम फर्स्ट क्लास आपने यदि पास कर रखी है और इसके अलावा टाइपिंग स्पीड आपकी तीस शब्द प्रति मिनट कंप्यूटर पर है तो आप असिस्टेंट ग्रेड टू के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और कम से कम आपके पास जो डिग्री है वो तीन वर्ष की आपकी डिग्री आपकी फाइनेंस में होगी तो ये एडिशनल क्वालिफिकेशन आपकी होगी और 18 से 30 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। एमटीएस ग्रेड वन यानी कि वॉचमैन के लिए जो वैकेंसीज़ का विवरण है उसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें, ये जो वैकेंसी है एमटीएस वॉचमैन की ये एक्स सर्विसमैन के लिए ही आरक्षित रखी गई है। एक्स सर्विसमैन वो आर्मी, एयरफोर्स और नेवी से तीनों सेनाओं से यदि पास है, एक्स सर्विसमैन है तो वो आप अप्लाई कर पाएंगे और कम से कम एक्स सर्विसमैन की योग्यता है वो दसवीं होनी चाहिए। एज लिमिट की बात करें यूआर यानी कि जनरल के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए अठारह से पैंतालीस वर्ष के बीच का और ओबीसी के लिए अठारह से अड़तालीस का, एससी एसटी के लिए अठारह से पचास वर्ष के बीच के जो एक्स सर्विसमैन है वो अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको केवल जो है इक्कीस नवंबर तक का आपको समय मिलेगा। इक्कीस नवंबर यानी कि इस भर्ती की अंतिम तारीख रहेगी। और अपर एज लिमिट की बात करें तो वो आपको भारत सरकार के जो लेटेस्ट नियम होंगे उसके मुताबिक आपको छूट प्रदान की जाएगी। इन सभी को शॉर्टलिस्ट करने के लिए एक आपका कंप्यूटर बेस्ड आपका रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा और उसके बाद trade test, document verification process रहेगा। ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा इस प्रकार से। इस प्रकार के जो भर्तियों के लेटेस्ट जो नोटिफिकेशन है उन सभी को जानने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल के टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। वहां आपको इस प्रकार के जॉब के नए नए नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे। इस प्रकार के भर्तियों के लेटेस्ट जो सूचनाएं प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।